मैं सभी पेरेंट्स को बताना चाहूँगा, साइंस ये बोलती है कि 25 से 30 परसेंट कॉन्फिडेंस दादा दादी के रहने भर से ही आ जाता है, जो कि फ्री में मिल रहा है।
बिल्कुल, सुविधाएं दे रहा है।
मैं आपके चैनल के माध्यम से आम जनता को ये बताना चाहूँगा कि आरपीएस 360 डिग्री पे काम कर रहा है। आरपीएस एक कंप्लीट स्कूल है, बच्चों को बाहर जाने की ज़रूरत ही नहीं है, एक कंप्लीट पैकेज है। बच्चा बाहर जा रहा है, बच्चा गलत कदम उठा पा रहा है, उसका एक कारण है कि बच्चा क्लासरूम से बेडरूम में जा रहा है, कहीं पर भी बीच में उसको Pressure रिलीज करने का वक्त नहीं मिल रहा।
दोस्तों, जैसा आपने वीडियो में देखा कि बहुत से बच्चों ने बताया कि सफलता का राज जो है वो आरपीएस है। बहुत से टीचर्स ने बताया कि हम किस प्रकार से अगर रात को 12 बजे भी ग्रुप में मैसेज आता है कि बच्चे को ये समस्या है तो हम उसको सॉल्व करके रात को भी देते हैं। सबको मैनेज करने वाले ceo Manish rao जी हमारे साथ हैं, उनसे बातचीत करेंगे कि जो ऐसा रिजल्ट कैसे पॉसिबल हो सकता है जो सोचा नहीं जा सकता कि भाई 100 में से 100 नंबर लेके बच्चे iitbombay जाएंगे, कहीं नीट क्वालिफाई करेंगे और बहुत हर फील्ड में अच्छे रिजल्ट दिए जा रहे हैं। तो बात करते हैं, मनीष राव जी हमारे साथ हैं। सर नमस्कार, कैसे हैं?
भाई साहब नमस्कार, कैसे हैं?
बहुत अच्छे सर, आप बताएं।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
सर 100 में से 100 केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स जो सबसे टफ सब्जेक्ट माने जाते हैं।
भाई साहब देखिए, ये तो बच्चों की मेहनत है और आरपीएस के बारे में ये बोला जाता है कि आरपीएस एक भरोसा है, आरपीएस एक विश्वास है और हमारी तो जो पेट लाइन है वो जहाँ सपने साकार होते हैं, तो वहाँ पे पेरेंट्स के, बच्चों के, टीचर्स के, सबके सपने साकार हो रहे हैं।
सर मैं आया, मैं बच्चों से बात कर रहा था, एक बच्चे के साथ उनके पेरेंट्स थे, उन्होंने कहा कि दादा का सपना था, दादा नहीं रहे लेकिन पोती सपना पूरा करे, आंखों में आंसू थे।
देखिए, मैं वहाँ पर मैं भी देख रहा था, तो आप देख रहे थे कि उसकी चाची की आंखों में आंसू थे।
जी।
उनके दादाजी जो है छः महीने पहले ही उनका स्वर्गवास हो गया, तो उन्होंने बोला कि उनका सपना था कि मेरी पोती आईआईटी में जाए और आज वो बच्ची 99 परसेंटाइल का स्कोर कर रही है। उस बच्ची के लिए वो दूर दूर घूमे थे, वो कोटा भी गए, वो सीकर भी गए, वो दिल्ली भी गए, जयपुर भी गए, तो उनको लगा कि यार अपने घर से बढ़िया कुछ भी नहीं है। फिर उन्होंने आकर दोबारा से यहाँ पर अपने बच्चे को रखा और रिजल्ट आपके सामने ही है।
सर जिस प्रकार से सारी जगह बच्चे घूम के लास्ट में अपने होम टाउन में आते हैं और बताते हैं कि आरपीएस वो फैसिलिटी प्रोवाइड कर रहा है जो कहीं नहीं मिल रही, सोचा नहीं जाता था महेंद्रगढ़ नारनौल में ऐसे रिजल्ट्स मिल जाएंगे।
देखिए सर, यहाँ की जनता का आशीर्वाद हमारे साथ है, हमारे टीचर्स बहुत अच्छा सा काम कर रहे हैं, बच्चे मेहनत कर रहे हैं और ये रिजल्ट्स उनकी मेहनत के कारण ही हैं। आप देखिए कि 20 साल 25 साल पहले इस एरिया को बैकवर्ड एरिया बोला जाता था, काला पानी बोला जाता था।
जी, जी, बिल्कुल।
यहाँ के बच्चों ने, यहाँ की जनता ने इतना काम किया, टीचर्स ने इतना काम किया कि इस इलाके को नंबर वन बना दिया इंडिया में एजुकेशन के मामले में।
बिल्कुल, एजुकेशन हब बना दिया।
ये बात आप भी जान पा रहे हैं, एजुकेशन हब बना दिया। तो सभी का रोल है, कुछ कुछ परसेंट सभी का रोल है और बड़े बुजुर्गों का आशीर्वाद है और बाबूजी की दूरदृष्टि और उनका आशीर्वाद है।
सर, बच्चे बता रहे थे कि भाई आर क्लास में टीचर्स बड़ा लाजवाब माहौल बना के रखते हैं, तो फर्स्ट अटेम्प्ट का रिजल्ट आया, सेकंड का कैसे क्या कुछ रहता है?
देखिए, पिछली बार भी जो मैं आपके सामने डेटा रखूं तो पिछली बार फर्स्ट अटेम्प्ट में हमारे 99 परसेंटाइल से ऊपर बच्चे कम थे, सेकंड अटेम्प्ट में काफ़ी बढ़ गए थे। इस बार जो हमारे फर्स्ट अटेम्प्ट में बच्चे आए 99 परसेंटाइल से ऊपर वो 25 है और 99.98 परसेंटाइल लेके ना बच्चा हमारा टॉप कर रहा है। और मैं जहाँ तक सोच पा रहा हूँ कि 99 परसेंटाइल से ऊपर सेकंड अटेम्प्ट में भगवान का आशीर्वाद रहा, बड़े बुजुर्गों का आशीर्वाद रहा, तो ये फिगर डबल हो जाएगी। देखना आप,
फिगर डबल हो जाएगी, मतलब एक बड़ा विस्फोट होने वाला है महेंद्रगढ़ नारनौल में आरपीएस में कि जो फिगर डबल होने वाली है, मतलब लगभग 50 बच्चे होने वाले हैं जिनके 100 में से 100 होंगे। सर, जिस प्रकार से अगर बात करें पढ़ाई की, काला पानी जैसे आप बता ही रहे हैं, किस प्रकार से फैकल्टी प्रोवाइड करते हैं बच्चों को?
देखिए, हर सब्जेक्ट की अच्छी फैकल्टी होती है, बड़े अच्छे एक्सपर्ट्स होते हैं और एक एक सब्जेक्ट के तीन तीन चार चार एक्सपर्ट्स होते हैं। उनको स्कूल लेवल पे ही तराशा जाता है, उनके साथ मेहनत की जाती है और उसके नतीजे हैं कि आपके सामने रिजल्ट्स। अब एक बच्चा केमिस्ट्री में हंड्रेड परसेंटाइल का स्कोर कर रहा है, एक बच्चा मैथ्स में हंड्रेड परसेंटाइल लेके आ रहा है, तो कहीं ना कहीं ये उसका अगले अटेम्प्ट के लिए विश्वास बढ़ा रहा है और, और बच्चे भी उन बच्चों से देख के, उन बच्चों से सीख के, उन बच्चों को देख के ना मोटिवेट होंगे और नेक्स्ट अटेम्प्ट में वो सचमुच में फिफ्टी की फिगर जाने वाली है।
जी बिल्कुल। सर, पेरेंट्स क्या करते हैं कि भाई हम तो लोकल में रखेंगे नहीं, बच्चा बिगड़ जाएगा, ये हो जाएगा, उसको बाहर भेज देते हैं। और बाहर क्या होता है, बहुत सी बातें सुनने को मिलती हैं, कहीं किसी ने सुसाइड कर लिया, बच्चे गलत लत में भी लग जाते हैं, लेकिन यहाँ पेरेंट्स के साथ रह के आरपीएस ऐसी सुविधाएं दे रहा है।
मैं आपके चैनल के माध्यम से आम जनता को ये बताना चाहूँगा कि आरपीएस 360 डिग्री पे काम कर रहा है। आरपीएस एक कंप्लीट स्कूल है, बच्चों को बाहर जाने की ज़रूरत ही नहीं है, एक कंप्लीट पैकेज है। बच्चा बाहर जा रहा है, बच्चा गलत कदम उठा पा रहा है, उसका एक कारण है कि बच्चा क्लासरूम से बेडरूम में जा रहा है, कहीं पर भी बीच में उसको प्रेशर रिलीज करने का वक्त नहीं मिल रहा और जगह नहीं मिल रही, तो बच्चा कहीं ना कहीं परेशान है।
जी।
यहाँ पर जब बच्चा स्कूल में आता है तो एक तो दादा दादी के साथ रहता है, मम्मी पापा के साथ रहता है, तो दादा दादी के साथ रहने भर से 25 से 30 परसेंट वो बच्चा कॉन्फिडेंस गेन कर रहा है।
बिल्कुल।
और आने वाले समय में सबसे जो ज़्यादा प्रॉब्लम रहने वाली है वो कॉन्फिडेंस की है। 25 से 30 परसेंट मैं सभी पेरेंट्स को बताना चाहूँगा, साइंस ये बोलती है कि 25 से 30 परसेंट कॉन्फिडेंस दादा दादी के रहने भर से ही आ जाता है, जो कि फ्री में मिल रहा है।
बिल्कुल।
तो बच्चों को दादा दादी के साथ रहना चाहिए, उनकी लोरियां सुननी चाहिए। उसके बाद बच्चा घर पे है, छोटे भाई बहन के साथ है, थोड़ी धमा चौकड़ी भी कर रहा है, बच्चा असेंबली में आ रहा है, स्पोर्ट्स में जा रहा है, तो स्कूल जो है वो कंप्लीट स्कूल है। जब यहाँ पर आपको टीचर्स अच्छे मिल रहे हैं तो बाहर जाने की जरूरत ही नहीं है।
बिल्कुल।
बच्चा माँ के हाथ का खाना खा के आ रहा है, बड़े बुजुर्गों का आशीर्वाद लेके आ रहा है, स्कूल में आके पढ़ाई भी कर रहा है, खेल भी खेल रहा है और इवन वो एनुअल फंक्शन में और किसी एक्टिविटी में भी पार्टिसिपेट कर रहा है, तो उससे ओवरऑल डेवलपमेंट भी हो रही है।
बिल्कुल।
और न्यू एजुकेशन पॉलिसी में तो सब चीज़ें ऐसी ही तो है।
जी, जी।
तो और हमारी जो गवर्नमेंट है वो भी बड़े अच्छे कदम उठा रही है कि भाई बच्चों को स्कूलिंग में बच्चों को रखो जिससे कि बच्चे की ओवरऑल ग्रोथ हो, ओवरऑल डेवलपमेंट।
सर अभी बोर्ड एग्जाम भी शुरू होने वाले हैं, बच्चों का सेकंड अटेम्प्ट भी आने वाला है, तो क्या कहोगे बच्चों को किस प्रकार से पढ़ें और क्या करें, किस पे ज़्यादा ध्यान दें?
अगर मैं इन बच्चों की बात करूं तो ये बच्चे आईआईटी में भी अच्छा कर रहे हैं और ये बच्चे बोर्ड में भी अच्छा करेंगे। उसका एक रीजन है, इनके सारे प्रैक्टिकल्स हुए, इनको सीबीएसई का सिलेबस भी पढ़ाया गया, इनके प्री बोर्ड्स भी हुए, पूरा बेस तैयार हुआ है, तो इनको बिल्कुल भी घबराहट नहीं है।
पूरा बेस तैयार किया है।
अब इनके मार्क्स भी अच्छे आएंगे। आप ये देखोगे कि सीबीएसई में इनके मार्क्स भी अच्छे आएंगे, फिर ये सेकंड अटेम्प्ट भी अच्छा करेंगे। ये क्वार्टर फाइनल मैच था, सेमीफाइनल सेकंड अटेम्प्ट है और फाइनल आईआईटी एडवांस है। और मैं आपके चैनल के माध्यम से सभी पेरेंट्स को और बच्चों को यही कहना चाहूँगा कि आप अपने दिमाग में कोई फिगर बिठा लो। बच्चों, बच्चों के लिए तो मैं ये कहना चाहूँगा कि मेरे को तो 500 बाई 500 मार्क्स चाहिए, मेरे को तो सेकंड अटेम्प्ट में 300 बाई 300 का स्कोर ही चाहिए। तो भगवान आपको सचमुच में वो स्कोर देगा, वो मार्क्स देगा, अगर हमने सच्चे मन से सोचा और उसके ऊपर उतनी शिद्दत से काम किया। ये पक्की बात है। और पेरेंट्स के लिए भी मैं पेरेंट्स के लिए भी बोलना चाहूँगा कि आपका बच्चा दुनिया का सबसे बेस्ट बच्चा है। विश्वास आप करते हैं और ज़्यादा विश्वास करें और बच्चे के साथ लास्ट तक बने रहें। और बच्चे को कहीं पर भी थोड़ा बहुत भी ये पाते हो कि भाई बच्चा थोड़ा सा थोड़ा डिप्रेशन में जा रहा है या गुमसुम सा है या बोल नहीं रहा, तो आप ज़रूर स्कूल में आएँ। आपके स्कूल के टीचर, आरपीएस स्कूल के टीचर्स उन बच्चों की काउंसलिंग भी करेंगे और बच्चे जब टीचर से मिलते हैं तो बच्चे थोड़ा कॉन्फिडेंस गेन करते हैं। तो कहीं पर भी किसी भी बच्चे को प्रॉब्लम आए तो वो ज़रूर अपने बच्चों को लेके ना स्कूल में आए, अदरवाइज आपका सहारा ही, आपका साथ ही बहुत है।
बहुत बहुत धन्यवाद सर।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका सर।
जैसा आपने देखा सर ने बताई बहुत सी बातें।
और मैं एक बात और भी बताना चाहूँगा कि ये जो हमारे रिजल्ट्स हैं, अगर हम सक्सेस रेट देखेंगे तो इंडिया का स्कूलिंग में और कोचिंग इंस्टीट्यूट्स के साथ अगर हम सक्सेस रेट देखेंगे तो वन ऑफ द बेस्ट हमारा रिजल्ट है हिंदुस्तान का, जो स्कूल लेवल पर है।
जी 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 सर, जी जी।
और इसका कंपैरिजन अगर कोचिंग लेवल पे भी करोगे तो वो भी वन ऑफ द बेस्ट हमारा रिजल्ट है कोचिंग लेवल के साथ भी कंपैरिजन करने के बाद। क्यों? क्योंकि हमारा बच्चा स्कूलिंग कर रहा है और स्कूल में फाइव टू सिक्स हंड्रेड ही बच्चा आईआईटी के लिए अपीयर हो रहा है।
बिल्कुल,
उन फाइव सिक्स हंड्रेड में से आपके सामने ये फिगर है। तो ये मतलब बड़ी बड़ी आ, अच्छी फिगर है, इतने सराहनीय रिजल्ट्स हैं कि आप सोच भी नहीं सकते, आप कल्पना भी नहीं कर सकते।
जो टैगलाइन है उसको पूरा कर रहे हैं,
ये सारा का सारा क्रेडिट यहाँ की जनता को जाता है, टीचर्स के जोश और जुनून और विश्वास को जाता है।
तो टैगलाइन है उसको कंप्लीट करने के लिए लगे हुए हैं डेडिकेशन से।
कोशिश कर रहे हैं, परमात्मा का आशीर्वाद है और बड़े बुजुर्गों का आशीर्वाद है, और ऐसे ही हम तो चाहते हैं बना रहे और हम अपने एरिया के लिए कुछ कर पाए, हम तो ये चाहते हैं आने वाले समय में।
बहुत बहुत धन्यवाद sir.
Thank you very much sir.
जैसा आप देख रहे हैं यहाँ जो फोटोज बच्चों की लगी हुई हैं, कल आपके बच्चे की भी यहाँ फोटो लग सकती है अगर आप बाहर जाने की बजाय आते हैं आरपीएस में, अपने लोकल में, और विश्वास जताते हैं, बच्चे को तैयारी करवाते हैं, पढ़ाते हैं, लाजवाब काम हो सकता है। हर बच्चा कोई 99, मैथ में 100, केमिस्ट्री में 100, लाजवाब काम है। तो वीडियो को शेयर करें, पॉजिटिव खबर है, मोटिवेशनल खबर है, क्योंकि सीईओ साहब ने बहुत सी अच्छी बातें पेरेंट्स के लिए और उनके बच्चों के लिए बताई है। वीडियो को शेयर करें और लगातार इस प्रकार की अपडेट्स के लिए बने रहें India News 16 के साथ। नमस्कार, धन्यवाद।